एक्टर्स की हंसी के पीछे छुपे उनके दुख और मेकअप के पीछे छुपी उनकी रोने वाली आंखें किसी को नहीं दिखाई देती और ना ही समझ आती है। ऐसा ही कुछ एक्ट्रेस Twinkle Arora ने भी इतनी यंग एज में फेस किया है, जिनका दुख तो शायद टाइम के साथ ही खत्म हो पाएगा, पर आज वो इतनी छोटी उम्र में एक इंसिडेंट की वजह से बहुत टफ और मैच्योर बन गई है। Twinkle Arora की माँ का हमेशा से सपना था कि वो उन्हें उनके करियर में सेटल देखना चाहती थी और जब Twinkle Udaariyaan शो के ऑडिशंस में बिजी थी तभी उनकी माँ की तबीयत टाइम के साथ बिगड़ने लगी। ट्विंकल को पता था कि उनके पास अब टाइम बहुत कम है और उनकी माँ के वर्ड्स उनके दिमाग में घूम रहे थे, इसलिए उन्होंने Udaariyaan शो और एक मूवी के ऑडिशन साथ साथ में दिए थे। 11 सितंबर को वो सेलेक्ट कर ली गई और 12 सितंबर को उनकी माँ का बर्थडे था और उसी दिन Udaariyaan leap शो का प्रोमो भी शूट होना था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसी दिन 12 तारीख को उनकी माँ की तबीयत अचानक बहुत बिगड़ने लगी और उन्हें आईसीयू में एडमिट होना पड़ा। शूटिंग खत्म होते ही ट्विंकल अपनी माँ से हॉस्पिटल मिलने पहुंची और जाकर कहा कि मम्मा प्रोमो शूट हो गया है, कल से आप मुझे टीवी पर देखोगे। उनकी माँ ने स्माइल दी और हमेशा के लिए वो इस दुनिया से चली गई। फिर आगे क्या हुआ, कैसे फेस किया उन्होंने इतना कुछ और किस तरह ऐसे टफ टाइम में अपना करियर उन्होंने कंटिन्यू किया, कैसी थी बचपन में ट्विंकल और एक कोरियोग्राफर से आज वो एक एक्टर कैसे बन पाई। अपने इंस्टाग्राम फॉलोअर्स कम होने की वजह से रिजेक्शंस फेस कर चुकी ट्विंकल कहती है कि आज भी इंडस्ट्री में कुछ ऐसे जेन्युइन मेकर्स हैं जो टैलेंट को ही वैल्यू देते हैं और उनकी वजह से ही आज ट्विंकल इस मुकाम पर पहुंची है। Twinkle Arora की लाइफ से जुड़ी बहुत सी अनजानी बातें हैं जिनसे शायद आप अनजान होंगे, तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं उनकी ये जर्नी। बट प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि इतनी कम एज में इतना कुछ झेल चुकी Twinkle Arora के लिए इस वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर करना। Twinkle Arora का जन्म 30 सितंबर 1997 को न्यू दिल्ली में हुआ था और वहीं उनकी परवरिश भी हुई। उनकी फैमिली में उनकी बड़ी बहन Parul Arora Ritu Kumar designer brand India में विजुअल मर्चेंडाइज हेड है और उनके छोटे भाई नितेश अरोड़ा बैंगलोर की एक कंपनी में ग्राफिक डिजाइनर हेड बतौर जॉब करते हैं और उनके घर में उनकी नानी जी भी उन्हीं के साथ रहती है। ट्विंकल के फादर के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया पर अवेलेबल नहीं है और ना ही वो इस बारे में कभी कोई बात भी करती है। उनकी मां सिमी अरोड़ा कुछ टाइम पहले कैंसर की वजह से एक्सपायर हो गई और ट्विंकल के लिए अपनी मां को खोने का फेज कितना चैलेंजिंग रहा होगा ये हम सोच भी नहीं सकते। इस बारे में बात करने से पहले ट्विंकल की अर्ली लाइफ के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। बचपन से ही ट्विंकल टॉमबॉयश टाइप की फन लविंग लड़की रही है। नाचने गाने को लेकर वो हमेशा ही क्रेजी रही। अपने स्कूल डेज के दौरान फर्स्ट सेकंड क्लास से ही उनके अंदर एक्टिंग और डांस का कीड़ा था और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में हमेशा ही वो बहुत एक्टिव थी। फिर कॉलेज डेज में आते ही उन्होंने म्यूजिक वीडियोस में काम करना स्टार्ट कर दिया। उन्होंने अपनी स्कूलिंग होशियारपुर के एसडी पब्लिक स्कूल से की और अपनी कॉलेज डिग्री उन्होंने मार्केटिंग मैनेजमेंट में चंडीगढ़ के डीएवी कॉलेज से ली और तभी से ही पिछले सात आठ साल से वो चंडीगढ़ ही रह रही हैं। स्टार्टिंग में उनका ध्यान ग्रूमिंग पर कभी नहीं था, बट उन्हें जब समझ आया कि इस इंडस्ट्री में जाने के लिए ग्रूमिंग बहुत ज़रूरी है तो उन्होंने बचपन में ही ऐश्वर्या राय, प्रियंका चोपड़ा और दीपिका पादुकोण को इमिटेट और कॉपी करना स्टार्ट कर दिया।
इस इमिटेशन ने ही उन्हें इनिशियली उनकी ग्रूमिंग में मदद की थी, पर इससे उनके जेस्चर्स, बॉडी लैंग्वेज और एक्टिंग में मदद मिली। बट उन्हें तब समझ आ गया था कि बॉडी, नेल्स और हेयर्स की ग्रूमिंग के लिए पैसा ही खर्च करना पड़ता है। बट उनकी माँ ने उनसे तब कहा था कि जो करना है कर लेना, लेकिन पहले अपनी पढ़ाई अच्छे से खत्म करो, जिससे कभी लाइफ में भूखा ना सोना पड़े। इसी दौरान उन्हें बीच में काफी बड़े प्रोजेक्ट्स के ऑफर्स मिले थे, जिसमें उन्हें सेलेक्ट भी कर लिया गया था और स्क्रीन टेस्ट, लुक टेस्ट होने के बाद बजट्स की बात भी हो जाती थी। पर उनकी माँ स्टडीज को लेकर स्ट्रिक्ट थी, इसलिए उस टाइम अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स उनके हाथ से निकल गए। बट पीजी करने के बाद उन्हें अपने करियर में सेल्फ डिसीजन लेने की परमिशन दे दी गई थी, इसलिए कॉलेज डेज से ही वो पढ़ाई के साथ साथ साइड बाय साइड जॉब करने लगी और, और दो तीन फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट्स भी वो संभाला करती थी, जिससे वो सब फ्यूचर में मेंटेन कर सके। इसके अलावा वो फ्लैश मॉब्स और संगीत के लिए डांस सिखाती थी, साथ ही कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लिए काफी साल कोरियोग्राफी भी करती रही और उनकी दीदी का सपोर्ट तो उनके साथ था ही। उनकी माँ का ये कहना कि मुंबई जाना है तो कमाओ और खुद जाओ, साथ ही उनके एजुकेशन के लिए स्ट्रिक्ट होना आज उनके लिए बहुत फ्रूटफुल रहा है। और कुछ साल पैसा कमाने के बाद जब वो मुंबई जाने का प्लान कर चुकी थी, तभी कोविड टाइम में लॉकडाउन लग गया। ऐसे में उन्होंने कुछ साल चंडीगढ़ में ही काम किया। ट्विंकल के माइंड में तब एक बात क्लियर थी कि रिजेक्शंस को फेस करते करते अपने स्किल्स भी इम्प्रूव करनी है और हमेशा से टॉमबॉयश रही ट्विंकल अपने फ्री टाइम में dance, acrobats, boxing, martial art सीखने पर फोकस करती रही। और इसमें कोई डाउट नहीं है कि ट्विंकल एक कितनी अच्छी डांसर है। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत साल 2019 में वाइट शेड म्यूजिक वीडियो से की थी, जिसके लिए उन्हें काफी अप्रिसिएशन भी मिली और फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के लिए उन्हें ऑफर्स भी आने लगे। इसके बाद वो कनाडा बलिए, रोड मैप, गोल्डन पीरियड, तैनू सुंदा नहीं, कंगनी और डॉक्टर जैसे कई पॉपुलर सॉन्ग्स का पार्ट रही। इनमें से काफी सॉन्ग्स में उन्होंने फेमस पंजाबी आर्टिस्ट जैसे वीरेंद्र बरार, सिद्धू मूसेवाला के साथ भी काम किया। लेकिन उनके लिए ड्रीम कम ट्रू मोमेंट था एक्टर रणदीप हुड्डा के साथ टीवी ऐड करना। पर ट्विंकल के लिए ये सब काम मिलना आसान नहीं था। जिस तरह हर एक्टर को कास्टिंग काउच का कभी ना कभी सामना करना पड़ता है, उन्हें भी ये सब झेलना पड़ा, जिसके बारे में वो ओपनली बात तो नहीं कर सकती, लेकिन उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि उन्हें काफी बार बोला जाता था कि तुम्हें इससे मिलना पड़ेगा या तुम इनके साथ टाइम स्पेंड कर लो या वीडियो कॉल कर लो तो तुम्हारा बजट बढ़ा देंगे, या फिर ऐसे सीन्स करोगी तो तुम्हें इतना पे करेंगे। वैसे हर प्रोजेक्ट ऐसे नहीं होते थे, बट बीच में उन्हें जब इस तरह का सामना करना पड़ता तो उन्हें गुस्सा आ जाता था और वो मुंह पर बोल कर आ जाती थी कि शर्म नहीं आती अपनी बेटी की उम्र की लड़की से ये सब कहते। इसलिए वो फिलहाल टीवी स्क्रीन पर ऐसे सीन्स के लिए बाउंड्री सेट कर चुकी है, जो रिस्ट्रिक्शंस वो ग्रोथ के साथ ही हटाना प्रेफर करेंगी। और फिलहाल उनका focus step by step carefully contents and scenes choose करने पर है। और देखा भी जाए तो ये सच भी है, क्योंकि बहुत ही बेसिक रोल से स्टार्ट करते हुए उन्होंने म्यूजिक वीडियोज में सेकंड लीड रोल्स चूज किए, फिर वेब सीरीज और फिर टीवी एड्स में लीड्स। एंड फिलहाल वो popular Indian TV show Udaariyaan में लीप के बाद as a lead actor cast की गई है।
इस शो से जुड़ा उनकी पर्सनल लाइफ का इंसिडेंट जो मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया बहुत ही सैड रहा है और ट्विंकल को तब समझ ही नहीं आ रहा था कि उनकी लाइफ में आखिर चल क्या रहा है। ट्विंकल कहती है कि शायद उनकी माँ को पता होगा कि वो जाने वाली है, इसलिए ही वो उनके शो के लिए बहुत डेस्परेट थी। लेकिन ट्विंकल अपनी माँ की वो आखिरी स्माइल देखकर समझ गई थी कि उनकी आत्मा उस दिन खुश हो गई थी और वो खुशी से अलविदा होकर गई। पर ट्विंकल के लिए शूट्स कंटिन्यू करना आसान नहीं था। अपनी माँ की डेथ के थर्ड डे से ही वो सेट्स पर आने लगी। स्टार्टिंग में शो में भी उनके माँ बाप से उनके सेपरेशन की स्टोरी दिखाई गई थी और ट्विंकल के वो रोने वाले सीन्स के आंसू पूरी तरह असली हुआ करते थे। पर उनकी टीम बहुत ही सपोर्टिव रही है, इसलिए ट्विंकल ये फेज मैनेज कर पा रही है। और जो ट्विंकल रियलिटी में सॉफ्ट लड़की हुआ करती थी वो आज बहुत टफ लड़की बन चुकी है। आपको कैसी लगी ट्विंकल की ये लाइफ स्टोरी? उन्हें अपना प्यार और गुड विशेज कमेंट करके जरूर दें। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.